इंग्लैंड देश की 2024 में हिंदू और मुस्लिम आबादी कितनी है? दोस्तों, आज हम सब इंग्लैंड को पूरे विश्व पर राज करने वाले देश के रूप में जानते हैं, जहां इंग्लैंड के इतिहास में उनका सबसे सुवर्ण काल 18वीं सदी से लेकर 20वीं सदी के मध्य तक रहा, जहां पर ब्रिटिश साम्राज्य दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली साम्राज्य हुआ करता था, जो कई महाद्वीपों पर फैला हुआ था। और तो और दोस्तों, इस इंग्लैंड देश ने अपने भारत देश पर भी करीब डेढ़ सौ साल तक राज्य किया था और अंग्रेजों ने अपने भारतीय लोगों पर काफ़ी जुल्म किया था और आखिरकार अपने भारत देश को इन अंग्रेजों से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी मिली। दोस्तों, कहा जाता है कि ब्रिटिश साम्राज्य में सूर्य कभी अस्त नहीं होता। उसी समय पूरे विश्व भर में अंग्रेजी भाषा ने अपनी छाप छोड़ी, जिसकी वजह से आज दुनिया भर में सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा अंग्रेजी भाषा है। लेकिन दोस्तों, आजकल हम सब इंग्लैंड को क्रिकेट के माध्यम से भी काफ़ी अच्छी तरह से जानते हैं, जहां पर इंग्लैंड की क्रिकेट की टीम विश्व की सबसे मजबूत टीम कहलाती है और अपने भारत देश और इंग्लैंड टीम के बीच हर साल टी ट्वेंटी, वन डे और टेस्ट सीरीज खेली जाती है। कभी भारतीय टीम इंग्लैंड का दौरा करती है तो इंग्लैंड की टीम कभी अपने भारत देश दौरा करती है। और तो दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाड़ियों का अपने भारत की सबसे बड़ी लीग आईपीएल में काफ़ी बोलबाला देखने को मिलता है। दोस्तों, इंग्लैंड देश की राजधानी लंदन है। यह शहर दुनिया के सबसे खूबसूरत शहरों में से एक है और सही रूप से देखा जाए तो यह देश यूनाइटेड किंगडम का एक हिस्सा है, जो कई देशों का समूह है, जो वेल्स और स्कॉटलैंड से अपनी सीमा बनाता है और यह देश आयरलैंड देश से भी जुड़ाव रखता है। आयरलैंड देश के लोग भी ब्रिटेन आना जाना रखते हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि इंग्लैंड का कुल क्षेत्रफल एक लाख तीस हजार दो सौ उनासी वर्ग किलोमीटर है। इंग्लैंड में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा अंग्रेजी है। आपको बता दें कि अपने भारत देश और पाकिस्तान के विभाजन का कारण बना यह इंग्लैंड देश विश्व में अपने इतिहास के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है और यह देश प्राकृतिक रूप से काफ़ी खूबसूरत भी है। दोस्तों, इस देश के बारे में हम सब अच्छी तरह से जानते हैं कि इस इंग्लैंड देश ने अपने भारत समेत दुनिया के कई सारे देशों पर राज्य किया था और इस देश के लोगों के बारे में कहा जाता है कि वो खुद को काफ़ी बड़ा समझते हैं, लेकिन इन लोगों में अब काफ़ी बदलाव आया है। ये लोग काफ़ी अच्छी तरह से रहते हैं और दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार भी करते हैं। दोस्तों, इंग्लैंड देश के बारे में कहा जाता है कि यह इतिहास में काफ़ी प्रसिद्ध देश था। इस देश की शक्ति और इसके कूटनीतियों के लिए जाना जाता था। आपको बता दें कि इंग्लैंड का सबसे प्रमुख धर्म ईसाई धर्म है। इसके अलावा इंग्लैंड में इस्लाम, हिंदू, सिख और यहूदी धर्म अल्पसंख्यक हैं। दोस्तों, मौजूदा समय में इंग्लैंड देश की कुल जनसंख्या वर्ल्डोमीटर वेबसाइट द्वारा छः करोड़ उन्नासी लाख सत्तावन हजार इतनी है, जहां पर इंग्लैंड देश विश्व जनसंख्या में शून्य दशमलव चौरासी फीसदी का योगदान देता है, जबकि विश्व जनसंख्या में इंग्लैंड देश का स्थान इक्कीसवें स्थान पर आता है और इंग्लैंड देश की पिचासी दशमलव पाँच फीसदी आबादी शहरी भाग में रहती है।
जबकि चौदह दशमलव पाँच फीसदी आबादी ग्रामीण क्षेत्र में रहती है। जहाँ पर दोस्तों इंग्लैंड एक ईसाई आबादी वाला देश है, जिसमें ईसाई आबादी इकहत्तर दशमलव चार फीसदी है, जबकि मुस्लिम आबादी छः दशमलव सात फीसदी इतनी है, जबकि हिंदू आबादी एक दशमलव आठ फीसदी इतनी है। अब दोस्तों बात करते हैं इंग्लैंड की कुल जनसंख्या और वहाँ के रहने वाले धार्मिक लोगों की जनसंख्या के बारे में। दोस्तों जनसंख्या का सही अनुमान लगाना तो संभव नहीं है, क्योंकि विश्व की जनसंख्या हर दिन घटती और बढ़ती रहती है। लेकिन जनसंख्या का सही अनुमान लगाने का कार्य दुनिया भर की कई सारी बड़ी संस्थाएं भी करती हैं और इन्हीं संस्थाओं में से एक संस्था वर्ल्ड मीटर है, जहां पर आज हम आपको इस वीडियो में वर्ल्ड मीटर वेबसाइट द्वारा इंग्लैंड की टोटल जनसंख्या और वहां के रहने वाले हिंदू और मुस्लिम आबादी के बारे में बताने जा रहे हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बाजू वाले बेल आइकन के घंटी को भी ज़रूर दबाएगा, ताकि ऐसी जानकारी वाले वीडियो हम आपके पास सबसे पहले लाते रहे। और दोस्तों इंग्लैंड और भारतीय टीम के बीच कौन सी टीम सबसे ताकतवर और मजबूत टीम है, नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ब्रिटेन में आधिकारिक रूप से अंतिम जनगणना साल 2011 में हुई थी। तब यहाँ पर कुल जनसंख्या पाँच करोड़ तीस लाख इतनी दर्ज की गई थी। इसके बाद यहाँ की आबादी में वृद्धि दर्ज की गई है, जहाँ पर मौजूदा समय में इंग्लैंड की साल 2024 में कुल जनसंख्या छः करोड़ उनासी लाख अट्ठावन हज़ार इतनी पहुँच चुकी है। जहाँ पर इंग्लैंड में सबसे बड़ा धर्म ईसाई धर्म आता है, जहाँ पर ईसाई धर्मों को मारने वाले लोगों की आबादी चार करोड़ बयासी लाख बारह हज़ार इतनी है, जो पूरे इंग्लैंड का इकहत्तर दशमलव चार फीसदी आता है। जबकि इंग्लैंड देश में दूसरा सबसे बड़ा धर्म मुस्लिम धर्म आता है, जहाँ पर मुस्लिम धर्मों को मारने वाले लोगों की आबादी उनतालीस लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ इतनी है, जो इंग्लैंड देश का छः दशमलव सात फीसदी आता है। जबकि इंग्लैंड देश में हिंदू धर्म तीसरा सबसे बड़ा धर्म आता है, जहाँ पर हिंदू धर्मों को मारने वाले लोगों की आबादी दस लाख दो हज़ार छः सौ इतनी है, जो इंग्लैंड का एक दशमलव आठ फीसदी आता है। जबकि इंग्लैंड में अन्य धर्म और नास्तिक लोगों की कुल आबादी एक करोड़ पैंतालीस लाख तिरानवे हज़ार इतनी है, जो पूरे इंग्लैंड का इक्कीस दशमलव तीन फीसदी आता है। तो यहाँ पर दोस्तों पिछले बीस सालों में ईसाई आबादी में काफ़ी वृद्धि दर पाई गई है, जबकि हिंदू और मुस्लिम आबादी में तेज़ी दिखाई दी है, जहाँ पर साल 2001 में हिंदू आबादी इंग्लैंड में एक दशमलव एक फीसदी इतनी थी, जबकि मुस्लिम आबादी चार दशमलव छः फीसदी इतनी थी। लेकिन यह जनसंख्या बढ़कर आज मौजूदा समय में हिंदू एक दशमलव आठ फीसदी, जबकि मुस्लिम आबादी छः दशमलव सात फीसदी इतनी हो चुकी है। यहाँ पर दोस्तों इंग्लैंड में अधिकतर हिंदू वो हैं जो भारत से जाकर वहाँ निवास करने लगे हैं और उन्होंने वहाँ की नागरिकता भी हासिल की है। तो यहाँ पर दोस्तों आज हमने आपको इस वीडियो में इंग्लैंड के हिंदू और मुस्लिम आबादी के बारे में बताया है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसी जानकारी वाले वीडियो हम आपके पास सबसे पहले लाते रहे। और दोस्तों दुनिया का सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला धर्म कौन सा है, ईसाई, मुस्लिम या हिंदू? आप हमें अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले एक और नई वीडियो में।